सन्यास नाले सको तो मैं कहूंगा ग्रहिष्था अश्रम में रहकर की मंद्र दिछालो माता पिता की सेवा करो उनको गाली न दो बेटे बहुत दोनों मिल करके अपने घर की उन्नती करो प्रगती करो घर की दुरगती न करो विकास करो लेकिन पिनास न करो शराब न पियो नाम है बेटा दोबर तक है लेटा जो जगाने जाये तो साप की तरे फोफ कारता है जगाओ न तो उठता नहीं है उठाओ तो आँख लाल दिखाता है समझाओ तो गुशा करता है ना समझाओ तो मुर्खदा करता है अश्मन्जस बहुत ज्यादा है माबाप डरे विये हैं बेटा बहु कॉम्पटिशन पर सो रहे हैं कॉम्बकरण और कॉम्बकरण की पतनी बने हुए है सारा घर हाहा कार हुआ जा रहा है समझाने वाले ठक गए हैं भगवान को पुकार रहे हैं कि भगवान तुम ही आओ वो इस कॉम्बकरण की मारने के लिए तुम आये थे इस कॉम्बकरण को जगाने के लिए आजाओ कम से कम भगवान कहता है मैं नहीं आऊंगा एक कॉम्बकरण को मारने महालत खराब हो गई अब इसको तुम ही समभालो बहुत जंजट है हस भी सकते हैं थोड़ा हसना भी चाहिए सत है Self-start Self-depend Self-reverence Self-knowledge Self-confidence और Self Life आपका होना चाहिए आपकी जिन्दगी धक्का से न चले सेम जाग जाओ सेम कारी करो सेम पढ़ने बैठ जाओ सेम इस्कूल जाओ सेम घर में सेवाओं में सहयोग करो आलसी मत बनो कितने लोगों की यादत है कोई कुछ कहे न तो चुप-चाप बैठे ही रहते हैं अब उनको कहने के लिए एक आदमी चाहिए कमाल है तो कहने वाला कहता है जब तक कहेंगे तब तक हम खुद ही कर लेंगे ठीक क्योंकि यह तो ढ़ाल है जैहात मरो वत्ते बाज़त है बाकी बंद तो दिन भर ढौल को पीटी भाई देओ तो ढौल मत बनो टेपरी कारिडर बनो एक बार बटन दाब दो बजता रहे अब तुम ढौल बने हो ढौल बजाते बजाते भी तो हाथ ठक जाते पिर बजाने वाला चुप हो जाता Selfish टार्ट रहो दक्का परेड मत रहो और जीवन की बैटरी को चार्ज करना है तो सत्संग की चार्जर पर लगाई है सत्संग एक इतना superior चार्जर है सत्संग एक इतना बड़ा चार्जर है big charger कि जिसमें अगर आप अपने जीवन की बेटरी चार्ज करते हो, तो आपकी जिन्दगी में कभी अधेरा नहीं होगा, सदेव ज्यान का प्रकास फैला रहेगा, कभी भटको हूँ। आप चाहे खेती करते हो, चाहे बिजनेस में हो, चाहे सर्विश में हो, चाहे पुलिश भी भाग में हो, चाहे राजसु भी भाग में हो, किसी भी डिपार्टमेंट में आपकी नोकरी हो, लिकिन यदि आप मनुस हैं, चाहे शहर में हो, चाहे गाउं में रहते हो, चाहे गरी हों चाहे अमीर हों लेकिन अगर आप मनुष्य है तो आप की मन की बैटरी चार्ज करने की जरूरत है अगर इस बैटरी को चार्ज नहीं किया तो जिन्दगी में दुख का अंदकार फैलेगा और भटकते रहोगे दुख पाते हैं दुख जा रही है तब करने के लिए मा रो रही है मा को मोहा गया माताओं से निवीदन करूंगा अगर आपका बच्चा महान कारी करने के लिए चाता है रो कर बिदा मत करना मुश्करा कर बिदा करना कि जाओ बेटा करो जाकर आशिरबात दे देना और ये भी कहूंगा आपका पती भी अगर घर से बाहर काम के लिए जा रहा है तो द्वार तक बिदा करना और मधूर मुश्करा करके बिदा करना कि जाएए आपको सफलता मिले और लोट के चलती आना धन्यवात देखो तुम्हारा पती सफल होकर आएगा लेकिन पती जा रहा है और तुम सो रही हो तो पती जरूर फेल होगा क्योंकि समस्ता है एक चुड़ेल घर में सो रही है पती जा रहा है और तुम गुश्या कर रही हो तो पती की मन में टेंसल रहे पर सन्नता नहीं रहे और पतियों से भी मैं कहूंगा जब कभी थुम बाहर जाना खेत में, दुकान पे या सर्विश में तो अपने घर से सबसे मिल जुल कर जाना ऐसा नहीं चुपिस निकल गए ठिक मैं जा रहा हूँ तर निवात सब लोग ठीक ठाक रहना प्रेम से रहना इतना कहे कर जाओ, शब्दों का प्रभाव होता है, लोग याद रखते है शब लोग ठीक से रहना, मैं जल्दी लोटूँगा आप सब का प्रेम मुझको खींच लेगा सर्विश पे जा रहा हूँ जनमस्थान तो है, मेरट, बाराबंकी में सर्विश है पुलिश बिभाग में, जा रहा हूँ मुश्करा कर घर से विदा होईए वो अन्द, विदा के समय जो मुश्कान है वो जब तक पुना मिलन नहीं होगा वो मुश्कान बनी रहेगी, खुस रहोगे जिका जोरी करके विदा मत हो कि जडाक से जोला उठाया कि लाओ जोला अब जा रहा हूँ कभी नहीं होँगा और फिर चंदुलाल एक महिना बात खड़े फालतू बात करते इसी फालतू बाते मत करो प्रीती करो नीरे बाह करो अनरीती करो अब ही कहे ना है बाढ़ी के प्रीती अथाह भाई तब दुख यो सुख सबे सहे ना है समझना इसको बहुत मारी में पंक्तिया है प्रीती करो नीरे बाह करो अनरीती करो अब ही कहे ना है बाढ़ी के प्रीती अथाह भाई प्रेम करो दूश को निभाओ भी ये प्रेम कोई पकोड़ी समुशा नहीं है खाया नहीं अच्छा लगा धा भेंक दिया इसा नहीं निभाना कला है याद रखना जब तुम भक्ती करने के लिए चलते हो तब करने के लिए चलते हो तो लोभा करके तुमको रोकना चाहता है सेर का दो सेर अन्न हो गया मंत्री आता है द्रू को रोकता है कहता है वापस चलो अभी तक जो सेर अन्न खाने को मिलता था अब दो सेर मिलेगा लेकिन तब करने मत चाओ तो दुरू ने एक बात कही है दुरू कहते हैं जिन प्रभू ने एक सेर से दो सेर कर दिया उनके भौन में और क्या कमी है अभी मैं तप नहीं किया हूँ केवल कहा हूँ तप करने जा रहा हूँ खाली नाम से डबल हो गया है तो जब करूँगा तो न जाने क्या होगा मंत्री निराज सोकर वापस लोट गया और मंत्री ने राजा उत्तान पाद से कहा कि आपका बेटा मान नहीं रहा है आप कुछ करो दूसरी मंत्री को भेजा जाओ पांच गाउं दे देना आधा राज्य दे देना वापस ले आगा त्याग में बहुत बड़ी शक्ती होती है पांच गाउं आधा राज्य अधे राज्य का लालच भी दुरू को रोक न सका दुरू आगे पढ़ गए राजा उत्तान पाद सेम आते हैं दुरू से कहते हैं पूरा राज्य ले लो मैं बन को चला जाओंगा लेकिन तुम घर को वापस चलो दुरू मुश्कराते हैं और क्या कहते हैं पिताची जब जगत के पिता का शहारा लिया तब करें क्यों शहारा तुम्हारा पिता वही पालन करें वही ले गोद में वही दुखसक सुनेगा हमारा जाओ जाओ जजाओ तुम्हें क्या पड़ी जाओ जजाओ तुम्हें क्या पड़ी चाहे जैसे करेंगे गुजारा पिता नामे बेटा रहा आज से आपका तूटनाता हमारा तुम्हारा पिता जब जगत के पिता का शहारा लिया तब करें क्यों शहारा तुम्हारा पिता वही पालन करें वही ले गोदली वही दुख सुख सुनेगा हमारा पिता जाओ जाओ जजाओ तुम्हें क्या पड़ी जाओ जजाओ तुम्हें क्या पड़ी चाहे जैसे करेंगे गुजारा पिता नमे बेटा रहा आज से आपका तूटनाता हमारा तुम्हारा पिता तूटनाता हमारा तुम्हारा पिता दुरु ऐसा बोल करके पिता की तरफ से मुढ़ करके जंगल चले जाते हैं जंगल में मदुबन में प्रवेश करते हैं नारज्जी से भेट होती है नारज्जी पुरुन जयान देते हैं दुरु का तप प्रारंभ हो जाता है तपस्या से सारी शमष्या का अन्त हो जाता है और दुरू भक्त और संत हो जाता है और उसका जीवन बशंत हो जाता है इसलिए आप भी तपस्या करना तो आपकी समष्या खतम हो जाएगी पाँच वर्ष की उम्र में दुरू ने तब किया था मैं इस कहानी को इसलिए सुनाया हूँ कि आपकी पचास वर सुमर हो गई अभी मंतर दिछा नहीं ले सके आपकी बीस वर सुमर हो गई अभी सोच भी नहीं सके इस बाहरत इसलिए कबीर शाहिब कहते हैं बहुत बड़ी बात कबीर शाहिब ने कहा है कि राम न रम से कौन दंड लागा हे इंसान तो राम में रमन नहीं करता है भक्ती नहीं करता है सत्संग में रुची नहीं लेता है स्वाध्याय नहीं करता है संत दर्शन नहीं करता है तुझे कौन सा पाप लगा हुआ है इसलिए तुलशी दास ने कहा है कि पुणी पुण्जबी नो मिला ही न संता जब पुण्णी का डेहरी कठा होता तब संत मिलते हैं ऐसे नहीं मिलते है और सब मिल जाएंगे लेकिन संत नहीं मिलेगे भाग्यो उदेन बहुजन्म समर्जितेन सतसंगम चालबते पुरुषो यदावे अज्ञान हे तुकरत मोह मदान धिकार नाशम बिधाय हीत दूदे ते बिबेका जब मनुष्य का भाग्यो उदे होता है बहुत जन्मों का पूढ़े शंग्रहीत होता है तब उसे सतसंग मिल जाते है और सतसंग मिलने से उसके वीतर विवेक उदे होता है तो अज्ञान की कारण जो मोहमद का अंधकार है वो दूर हो जाता है और जीवन में सुक शांती का प्रकास फैल जाता है लेकिन बिवेक सत्संग की बिना नहीं होगा बिना सत्संग की बिवेक नहीं होता है सत्संगत की महिमा बड़ी आए कर लो घड़ी तो घड़ी सत्संग का प्रभाव है आप सोचना शंगत का कितना महत्त है मैं यह आपको बताऊंगा चीटी जब फोल की शंगत करती है बगवान की मंदिर में चड़ जाती है चीटी वही है केवल फोल की संगत किया है बगवान की मंदिर में चड़ गई बगवान के उपर चड़ाया हुआ जो छपन प्रकार का भोग है भगवान लगाता है की नहीं लगाता कुछ पता नहीं लेकिन यो चीटी प्रेम से बैट कर भोग भी लगाती है केवल फोल की शंगत किया है और वही चीटी जब जलती हुई लकडी की शंगत कर लेती है तो आग में जल करके मर जाती है और वही चीटी जब धूल की शंगत करती है तो पेरों के नीची रोंद कर मारती जाती है शंगत के इतनी बड़ी परिडाम है पानी जब दूद की शंगत कर लेता है 30 रुपी लीटर बिक जाता है फिरी मिलने वाला हेंड़ पंप में पानी जब चाय की संगत करता है एक कप पानी 5 रुपी का बिक जाता है और वही पानी जब मिट्टी की संगत करता तो कीचड बन जाता है जहां लग जाता है कपड़ी को गंदा कर देता है और वही पानी जब साबन की संगत करता है तो लगे हुए कीचड़ की गंदगी को साब भी कर देता है और वही पानी जब किसी महान सद्गुरू के चरणों की शंगत करता है तो वो चरणा मरत बन जाता है एक बूंद चरणा मरत पान करने से जीव भावसागर से पार हो जाए पानी वही है शंगत बदल गई पानी के परणाम और कीमत बदल गई इनसान तो वही है संगत जैसी मिल गई रंगत वैसी लग गई सत संग में शदेवरुची लेना सत संग देरे देरे तुम्हारे आउगणों को भी दोर करता है मांस मचली अंड़ा नसा शराप जुआ तास बेड़ी सिगरेट कांजा तंबा को इनका सबका त्याग करना पेशे कमाना एक कला है लेकिन पेशा बचाना दूसरी कला है बचिवी पैसे का सुद्वियोग करना ये तीसरी कला है उसी पैसे में शेए धर्म की रच्छा के लिए पैसे खर्च करना ये जीवन की साधना है शंभल संभल करके चलना कबीर साहिब कहते हैं मरी जेबे का करीबे अभागा सहेब कहते हैं बच्पन से ही भक्ती सुरू करो न जाने किस गली में जिन्दगी की शाम हो जाए जीवन कंपल सरी शव वरस्का नहीं है जल्दी भी बिदा हो सकते हो इसलिए मंत्र दिच्छा जल्दी लेजिए गुरू करेजान के पानी प्याच्छान के अच्छा गुरू बनाईए अच्छी नाव पर बेठोगे तो नाव भी पार हो जाएगी तुम भी पार हो जाओगे तूटी नाव पर बेठोगे छेंदवाली नाव पर बेठोगे नाव भी डूप जाएगी तुम भी डूप जाओगे गुरु तो नाव है, कम्पलीट गुरु होना चाहिए गुरु निर्मलाह शान्ताह शाधो मित भाषिना काम क्रोध विनिर मुक्ता सदाचारा जीतेंद्रिया गुरु कैसा होना चाहिए पारवती जी असकंद पुराण में सिव जी से पूछ रही है सिव जी कहते हैं कि हे पारवती गुरु निर्मल होना चाहिए गुरु में मल ना हो, जिसका मन निर्मल, तन निर्मल, बाणी निर्मल, जीवन निर्मल, चरित निर्मल, विचार निर्मल ऐसा गुरु होना चाहिए शानता और गुरू शानते और प्रशन होना चाहिए गुरू ऐसा हो जो प्रशन रहता हो खुस रहता हो ताकि तुम गुरू का दर्शन करके तुम भी खुस हो जाओ शानता शाधो और गुरू शाधो होना चाहिए ग्रहस्त नहीं होना चाहिए ग्रहस्त को गुरू मत बनना, सादू को गुरू बनना क्योंकि तुम सेम ग्रहस्त हो सोचो, आपके कपड़ों में गोबर लगा हो उस गोबर को तुम दूसरे गोबर से छुड़ाओ तो गोबर छुटेगा कि डबल लग जाएगा आपके कपड़े में खोन लग गया हो खोन को दूसरे खोन से धो तो पूरा कपड़ा खोन से और लद्पत हो जाएगा तुम ग्रहस्त तो हो ही तुमको बिरक्त गुरू चाहिए सादू गुरू चाहिए ब्रह्मचारी गुरू चाहिए त्यागी गुरु चाहिए विश्य भोगों से उपराम गुरु चाहिए तुम ग्रहिस्त तुमारे एक पत्नी है तुमने ऐसा गुरु बनाया कि उसके दो पत्नी है तुमें एक बेड़ी पीते हो तुमारा गुरु गांजा भी पीता है तुम्हारा वेड़ा पार कर देगा घाजा कि धुआ में तुमको धुआ धुआ कर देगा एश्वक गुरु नहीं होना चाहिए गुरु से यमी हो अभी एक सज्जन कह रहे थे मैं अपने गुरु से असंतुष्ट हूँ तो मैंने का फिर क्या मार पीट करोगे गुरु से बले मार पीट नहीं ट्रांसफर करना चाहता हूँ तो मैंने का कर लो यहां सूचना क्यों दे रहे हो बले इसलिए दे रहा हूँ डर लग रहा कोई खत्रा तो नहीं होगा ट्रांसफर के तो मैंने कहा ये तो अश्कंद पुराण में सिव जी ने कहा है ज्यान हीनों गुरू त्याज्यो मिथ्यवादी बिडंबका सु विसरांती ना ज्यानात परसांती करूत कि जो ज्यान से हीन है मिथ्यवादी है अडंबरी है पाखंडी है उस गुरू को छोड़ दो सच्चे गुरू को पकड़ लो इसमें कोई पाप नहीं लगता है बस इतना जरूर है उस गुरू की निंदा मत करो उसको वही पर छोड़ के आगे बढ़ जाओ मित भास नहो और गुरू मित भासी हो बकवासी नहो जरूरत भर का बोली फिर चुप भी रहे हर समय खर खर भर भर जर जर लगाए रहे वो गुरू के योग की नहीं है तो परपंची है क्योंकि ग्यान की बात तो थोड़े में हो गई अब फिर बात करते करते सुरू कर दिया तुमारे भैस बच्चा कब दे तुम्रे है यह कवर बोड़ी बैस रहे हो हाई की नहीं है और तुम्हारे दुबरे एक कुटिया पली रहे लाल रंग की वो is हाई की नहीं दुनिया भर का परपंच कर रहा हो गुरू गुरू नहीं है वो गुरू है खुद बन्धा है माया में तुम को बाढ़ेगा गुरु में कोई नशा विशन भी नहीं होना चाहिए बिल्कुल साफ सुथरा का और गरीब अमीर सभी से मिलता भी हो गरीब मिल जाये तो भी प्रणाउन नमस्कार अमीर हो तो भी गरीब, अमीर, किशान, मजदूर, दुकानदार सको में गरीब का भी नाम याद कर लेता हूँ क्योंकि गरीब ही शंत को महान बनाता है भक्त ही भगवान को भगवान बनाता है द्यान देने इस बात को जैसे मैं एक आपके सामने बात कहना चाहता हूँ माबाब दोनों मिलकर के बेटा बेटी को जनम देते है माबाब कहते हैं कि यह मेरा बेटा है यह मेरी बेटी है लेकिन बेटा और बेटी क्या कहते हैं कि यह मेरे बाप है यह मेरी माँ है तुमने तो बेटा और बेटी को जनम दिया है लेकिन बेटा बेटी ने तुमको माबाब बना दिया है अगर बेटा बेटी जनम न लेते तो तुम माबाब की डिगरी नहीं पाते उन्होंने तुमको अपने से बड़ाप सरटिफिकर दिया भक्त ना होता तो भगवान को भगवान कौन कहता शिष न होता तो गुरु महराज कौन कहता शिष गुरु बना देता है 36 गड़ प्रदेश में जब लोग मंत्र दिछा लेते तो कहते हैं हम आपको गुरु बनाएंगे तो मैं कहता हूं बड़ी अच्छी बात अभी तक मैं गुरु बना नहीं था तुम बना दो बोले आप हमको शिष बना दो तो मैं तो उनको शिष बनाता हूं लेकिन वह हमको गुरु बना देते हैं तो वो बड़े हो गए ना तो क्यों बड़ा काम कर रहे हैं गुरु बना रहे भक्त भगवान बनाता है इसलिए भगवान गुरु शंत एक क्रपवान होते है बिंदुजी एक बहुत बड़े कभीफ ही है मोहन मोहिनी उनकी एक किताब है मैं बज़पन में उसको पढ़ता था उस किताब का नाम है मोहन मोहिनी और कभी का नाम है बिंदुजी उन्होंने भगवान कृष्ण के बहुत भजन बनाए है उलाहना के भजन शिक्वा सिकायत भगवान से करते हैं तो एक उनका भजन है उलाहना का कि क्रपा की न होती जुआदत तुम्हारी बिंदुजी कहते है भगवान है गुरु महराज यदि क्रपा करने की तुम्हारी आदत न होती तुम्हारी तो आदत है क्रपा करने की जैसे आम के पेड़ की आदत है आम के फल देने की और गाय की आदत है दूद देने की ऐसे तुम्हारी आदत है करपा करने की अगर आपकी करपा करने की आदत ना होती प्रभू मेरे गुरुदेयो भगवान तो आपकी अदालत में आपके सम्मक आपके पंडाल में सुनापन होता सनाटा होता यहां कोई भी नहीं आता लेकिन आपकी करपा बरसती है इसलिए करपा के प्यासे बंदे इकठे हो गए तु गरीबों की दुनिया है आबाद तुमसे और गरीबों से है बाद शाहत तुम्हारी ये गरीबों की दुनिया तो आपके कारण आबाद है लेकिन गरीबों के कारण तुम बाद साह बने हो अगर माया के बंधन में हम न पड़े होते तो आपका श्युमिरन क्यों करते घर घर में आपकी प्रार्तना क्यों होती तुम्हारी ही उल्फत के द्रग बिंदो हैं आपके प्रेम की यादों के आशों हैं द्रग माने आख बिंदों बोने आख में बोने किसकी निकलती आशों की आख से आशों जो निकले हैं आपके प्रेम की याद में हैं इसलिए आशों भी आपके हैं क्योंकि आपकी याद में निकले हैं तो यह आपके हैं तो यह आशू में आपको शौप रहाओं और मेरे पास कुछ नहीं है यह लाशूं की अमानत है इसको सविकार करो यह तुम्हारी ही याद में निकले हैं इसलिए आपके ही आशू हैं आप इनको सविकार करो तुम्हारी ही उल्फत के ये द्रग बिंदु हैं ये तुम्हें सौपते हैं अमानत तुम्हारी कृपा की न होती जो आदत तुम्हारी तो सुनी ही रहती अदालत तुम्हारी कृपा की न होती जो आदत तुम्हारी तो सुनी ही रहती अदालत तुम्हारी बाब बेटे को जिनम देता है लेकिन बेटा आपको बाब बना देता है याद रखना कबीर सहिब कहते हैं मरने के पहले पहले जिन्दगी की शाम हो उसके पहले ग्यान का दीपक जला लेना मरतु का वक्त आये उससे पहले अमरत का प्याला पी लेना कभी मरतु से घबराना मत मरतु क्या है किवल तुमारे शरीर का परिवर्दन करती है तुमारा परिवर्दन नहीं करती है तुम शरीर नहीं हो तुम अजर मर अभिनाशी आत्मा हो तुम जेतना हो, तुम साच्छी हो, तुम द्रिष्टा हो, तुम मृत्व के आने पर भी मरते नहीं हो, शरीर मरता है, तुम्हारी मृत्व नहीं होती है। मृत्व तो बहुत बार आचुकी है, तुमको नहीं मार सकी है। जिसे सस्त्र से छेदा नहीं जा सकता, पानी से बेगाया नहीं जा सकता, हवा से सुखाया नहीं जा सकता, आग से जलाया नहीं जा सकता। जिस शरीर के मरने से भी उसकी मृत्तु नहीं होती, ना ऐसा कभी हुआ है, ना होगा, ना होता है, ना हो सकता है, ना जैते मृते वा कदाचिन, ना उस परमतत्तु का जनम होता है, ना उसकी मृत्तु होती है, तुम जनम मरन से परे हो, तुमारे शरीर का ही केवल जनम होता है तुम तुम ही रहते हो तुमारे में कोई परिवर्तन नहीं होता है लेकिन याद रखना जैसे कपड़ा मुनश्य पुराना बदल देता है नए कपड़ा पहन लेता है ऐसे ही आत्मा पुराने शरीर को चेंज कर देता है और नए शरीर को धारण कर लेता है आप से कोई कहे कि पुरानी गाड़ी हमको वापस दे दो और नई कार ले लो तो तुम उसको धन्यवाद दोगे चाय भी पिलाओगे कहोगे महानात्मा हो तो मृत्व कौन है मृत्व तुम्हारी पुरानी गाड़ी को वापस लेती है और नई गाड़ी को तुमको परदान करती है इसलिए मृत्व को धन्यवाद देना चाहिए मृत्व से घबराना नहीं चाहिए और पुराना सरीर वापस करती है और नया सरीर तुमको प्रदान कर देती है मरत तो धन्यवात की पात रहे लेकिन लोग मनाते हैं मौत नाए, मौत नाए, मौत नाए ये भगवान सब मर जाएं, हम अमर हो जाएं हम न मरें ये सारा गाउं हमारे कबजे में हो जाए पूरे भारत में अकेले हम रहें हमी हम, कोई नहीं गम सब हो जाएं कम, दमा दम, हम हम कहां ऐसा होगा इस लोग का नाम क्या है? इस लोग का नाम मृतु लोग है क्या नाम है? मृतु लोग है तुम बड़ी भूल कर रहे हो इसका नाम अमरलोक नहीं है इसका नाम मृतु लोक है और मृतु लोक का मतलब है जहां सबकी मृतु होती है उसी का नाम मृतु लोक है दारिद्रिनाशनम दानम सीलम दुर्गतिनाशनम अज्ञान नाशनी प्रग्या भावना भेनाशनी दान करने से दरिद्र का नाशोता है दान करने से लोब का नासोता है लोब नरक का दवारहे तृविधम नरक सी इदम द्वारम नाशनम आत्मनह कामह कृधात था लूभा तश्मात यतत्त्रयम तजेते स्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं काम कृष्ण लोग नरक के द्वार हैं इनसे बचो और हे कुंती पुत्र अर्जुन जो इनसे बच जाता है उसी का मुच्छ होता है अन्य दान करने वाले के घर में कभी अन्य की कमी नहीं होते है धीरु भाई अम्बानी गरीब परिवार में जन्में गाडरवाडा गाउं में सवराष्ट्र में उनका जनम हुआ उनके गाउं में एक मंदिर था वहाँ पर बेचने जाते थे चना मुर्मुरा एक रुप्या दान मंदिर में कर देते थे उस दान के प्रभाव सी गरीबी तो लाखों को उसदूर हो गई विश्र के उद्धोपतियों की लिष्ट में धीरु भाई अम्बानी का नाम सितारे की तरे चमक गया किसी की माननता है कि बाल बढ़ाने से मोच होता है लेकिन बाल बढ़ाने से अगर मोच हो जाता तो यह महिलाओं का सबका मोच हो गया होता है इनकी बाल बड़े बड़े रहते है इसलिए जटा रखने की भी जरूरत नहीं रोज मुंडन कराने की भी जरूरत नहीं कोई तीरत कोई मुन्डित केशा पाखंड मंत्र भरम उपदेशा और कवीर शाहिब कहते हैं पाखंडियों की मंत्र जब से भी कल्याण नहीं होगा योग नमक जपत पुपवाशा कहो भगत पत कौन प्रयासा एशे जंत्र मंत्र के चक्कर में भी मत बुड़ो असली मंत्र तो सत्संग की शब्द ही है इनको समझो और मानो कोई तीरत कोई मुन्डित केशा पाखंड मंत्र भरम उपदेशा बिद्या बेद पड़ी करे हंकारा अंतकाल मुकफा कैच्छारा सहिप के ते अनेक विद्याओं को पड़के बेद पड़के एहंकार यदी आ गया तो अंत में माया की धुल ही चाटनी पड़ती है इसले विद्ध्वान बनो लेकिन विद्धता का अभिवान मत करो सरल रहो दुखित सुखित हुई कुटम जेवावे मरण बार ये कसर दुख पावे एक आप पापानी कुरती फलंभुगती महाजना भोकतारो विप्रमुचनते करता दोश्यन लिपते विद्धुर जी कहते हैं एक आदमी पाप करके धन कमाता है परिवार की बीस आदमी उसको भोगते हैं लेकिन उस अपने पाप कर्म से कमाई हुए धन का फल उस अकेले को भोगना पड़ जाता है इसलिए दुखित सुखित हुई कुटम जेवावे कविर साहिब कहते हैं दुख सुख उठा करके आदमी अपने परिवार को पालता है मरने बार एकसर दुख पावे जब मरता है तो अपने कर्मों का फल एक अकेले को ही भोगना पड़ता है इसलिए अच्छी कमाई करके परिवार को पालना क्योंकि काला धन तुमारे परिवार के अंदर काला मन पैदा कर देता है काला धन काले रास्ते से ही जाता है इसलिए कभी गलत धन मत कमाना शुद्ध धन हो धन का भी प्रभाव पड़ता है जेसा खाए अन्न वैसा बने मन जेसा पिए पानी वैसी बने पानी दुखित सुखित होई कुटम जेवावे मरण बार ये गसर दुख पावे कहई कविरी आकली है खोंटी जो रहे करवा से निकर रहे टोंटी कवीर साहिब कहते हैं ये आपकी दुर्बुद्धी बहुत खोंटी है आपके भीतर जो भी संसकार भरे हैं वो एक कर्म के करवा से बाहर निकल करके आते हैं इसलिए अपने संसकारों को सुद्ध कीजिए तो आपके कर्म सुद्ध हो जाएंगे और कर्म सुद्ध होंगे तो क भक्ति शुरू किजिए, सत्संगी बन कर रही, नौयवक बच्चों को सत्संग से चोड़िए, माताय बेहने भी सत्संग का लाब ले, नियम पूर्वक रही, मन को समालिए, चिंता, टेंसन, उल्जन से अपने आपको बचाईए, आपका कल्याण होगा, सिधे होकर बैट जाईए, सत्संग बिशरचन का मंत्र पढ़िए, कुटनों पी हाथ रखलो, पादमासन में बेठो, जिनको बेठने की जगे नहीं, वे खड़े-खड़े हाथ जोड़े रो, कोई बात ने, आखे बंद करके मंत्र बोलो, सर्वी भवन्तु सुखिना, सर्वी संतु निरामया, सर्वी भद्रानी पस्यंतु, मा कस्ची तुख भाग भवी, सुखी बसे संसार शब, दुख्या रहे न कोई, रिशी मेरी भावना, पुण करो प्रभुसोई, ध्यान मोलं गुरुर मूर्ती, पुजा मोलं गुरुपदं, मंत्र मोलं गुरुँर वाक्यं, मोच्य मोलं गुरु कृपा, शान्ती, शान्ती, शान्ती. सवीशृता, एक मिनट इस्टदेव का ध्यान करले, झाल झाल झाल